नमस्कार दोस्तों आप शर्वी का बहुत बहुत श्वागत है दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 8, 9 और 10 अपरेल के आपकी राशी के महाराशी फल की बारे में सबसे पहले दोस्तों जिनका भी इश में बड़े है या फिर इनवेर्सरी है आप शवी को मैं तरब से धेर शारी शुप खमनाए आप दिन दुनी रात चौगनी तरके करें तो आई दोस्तों से ये शाथ बात करते हैं ये शमी गरों के तोधिक केशियों की क्या-क्या योग बनेंगे और इन शवी कशर आपकी राश उपर क्या होगा किन-किन जियों को लेकर ये शमी आपको शावधा लेना होगा और कौन-कौन से कारा किरा आपके लिए भाग शालोंगे ये शमी आपका लब-लाइप के शार हैगा श्वास के शार हैगे के शार हैगा दोस्तों इन तीन दिनों में आपका पार्योंग जोन के शरह रहेगा पार्थिक सिति और धन को लेकर इस सितियां केसे वहत्य दोंगे इन शबीकी मैं पूल जान कर देंगे तो दोस्तों वीडियो को मिशना करें और शुरूर चिलेकर अंत तक जरूर देखें वीडियो के अंत में बहुत ये अच्छी उपाए हैं जोने आपकर के अपने जोन में बहुत ये अच्छी लाब कमाएंगे तो दोस्वों अंतरत हुआ को प्रारम करते हैं पहले जानले की जेदी वारे में लिख захoter"- योग इस दिन तो परेके एक बच कर एक व्यूट कर रहे गा। उशको प्रांते शुक्रन नाम का योग प्रारम हो जाएगा दोस्तों राव कल का शमय रहेगा दोपर की दो बचकर दो मिनट शी लेकर शाम के तीन बचकर 35 मेंट तर ये राव कल का शमय में आपको भी महत्पुन काले को ना करें और चनरमा कुमराशी पर संजार करेंगे 9 अपरेल के दिन शुकरवार के दिन रहेगा 13 तिती और पुरुबादबदा नचत रहेगा इस दिन में बहुत ही शुबयोगें ब्रहम नाम को योगों रहने वाले हैं और राव कल के शमय शुबके 10 बचकर 25 मेंट शी लेकर तो पार के 12 बचकर 28 मेंट रहेगा ब्रहम नाम की योग के बाद इस दिन इंदर नाम को योगों रहने वाले हैं और यह योग भी आपके लिए लाप गारी रहने वाले हैं और शुबके 10 बचकर 24 मेंट रहेगा और चेदर मान दिन में राश्यू पर स्नचार करेंगे तो ऐ दोस्तों बात करते हैं इन तीन दोस्त बनेंगे और ये नए दोस्त आपके जियोन में धिरे महत्पुन अस्तान बना लेंगे आप इस दोरान अध्यात्मिक यात्रा पर भी जा सकते हैं अथवा धर्म और राजनीती में विसेज रूची लेंगे दोस्तों यह समय धर्मिक किरिया कलापों में आप दिल खोल कर पैसा खर्च करेंगे मैं दोस्तों नेगेटिव की अगर बात करें तो यह दिन यात्रा करने से आपको बचना चाहिए क्योंकि आपको वन्चित परिणाम नहीं मिल सकते हैं दोस्तों आपको काफी अधिक खर्चों का यश्मिर सामना करना पड़ेगा जो दोस्तों आपकी आर्थिक इस्तिक को भी प्रवाइद कर सकती है दोस्तों यश्मी राहू आपको तिकडमी बनाएगा और आप धन कमाने के रिए सौटकॉट रास्ते भी अपनाने का प्रयाश करेंगे दोस्तों यश्मी आपको अपने दोस्तों से कुछ मामलों में अच्छा सहयूग मिल सकता है दोस्तों आज का दिन कई तरह से उपलोदियों वाला सुमे हो सकता है दोस्तों यसमे आपकी परतिबा को पाचान भी मिल सकती है लोग आपके काम से संदूश्ट रहेंगे आपके साथ काम करना लोग यसमे पसंद करेंगे किसी भी तरह की बीवाथ से यष्में आप बचें दो स्दों यष्में हलांकि किसी तरह की बीवाथ की कोई शंभावना नहीं है दोस्तों एगर यष्में अगर आपकी कर्ययर का लिकर बात कए तो आपको अपने creativity के कारण एक अलग ही पहचान मिल सकती है अगर आप जॉब करते हैं तो उनमें आप तरकी कर सकते हैं आपका कोई इशा काम जो कि आपके बोस को पसंद आ जाए और उनके कारण आपको एक अलगी पाशान में ले आप अपने ओफिस में आफिर अपने कारवार के छेदर में सबके लीडर बन सकते हैं यसमें आपके लिए बहुत ही अचा रहेगा दोस्तों यसमें यदि आप अपने लक्षियों को प्राफ्ट करना चाहते हैं तो विनमर बने और लोग आपका समर्थन करेंगे आपकी तो दोस्तों यसमें अगर आपकी लव लाइप की बात करें तो दोस्तों जब तक आप किसी विशेश स्यक्ति से मिलते हैं तो दोस्तों आप यसमें सुनक्षित करें कि आप खुद को परतिबद कर सकती हैं दोस्तों यसमें इन दिनों में आज जो अभिवायतों हैं उनके यह दोस्तों अच्छा परफोजल मिल सकता है उनको साधी का अच्छा परस्टावा सकता है जो कि आप स्योक्राइबी करेंगे और इस पाप दिए परफेट भी होगा वह दोस्तों यह समय कर आपकी हेल्थ को लेकर बात की तो दोस्तों आपको पीट के निचले हिस्से में दर्द हो सकता है भारी काम करने से यस में आप साधर रहें दोस्तों इन दिनों जोड़दार कसरत सत्र के करने के बाद आप अराम करें और काया कल्प करना भी मत भूलिएगा यह आपको अपनी आहर और वयाम प्रणाली को जारी करने में मदद करेगा दोस्तों इन दिनों यस इस दिन के गरव भागिशाली अंक और भागिशाली रंग की हम बात करें तो दोस्तों यस में आपका भागिशाली रंग रहेगा लाल और भागिशाली अंक रहेगा पांच दोस्तों यसमे जन संपर्प सेवास से जुड़ी लोगों को अधिकारी वर्ग की किरपा मिल सकती है अभी नेताओं को उल्लेखनी अवसर भी यसमे मिल सकती है दोस्तों आत्म बल देड़े रह सकता है दोस्तों यसमें आप हनुमान जी के सामने चमेली के तीर का देपक जलाएं इसी दोस्तों ये दिन आपके लिए और भी मत पुरुन सावित होगा दोस्तों यसमें आप स्वभाव से वयवारिक हैं परंतु कुरोध भी करते हैं लेकिन दोस्तों यसमें अपने आविक को आप वहारिक्टा से नियंतरन कर सकेंगे इस तरह से इस बात अच्छी है क्योंकि आपको अपना आविक टालने के लिए एक भूमका की आवशक्ता है इसमें बुजर्गों का महर्ग दर्शन सायक बनेगा आज का दिन अधिक अच्छी तरह से बिना तकलीब से असानी से आप वहतित भी कर सकेंगे दोस्तों आसान कारे जिने आप आम तोर पर बड़ी साज़ता से पूरा कर सकते हैं वो आज आपका अधिक समय लेंगे दोस्तों ऐसी स्थिति तब होगी जब आपके पास ऐसे काम होगे जिने आप जल्दी जल्दी पूरा करने की प्रयास कर सकते हैं आई यसमें जल्दी जल्दी कामों को पूरा करने की आप शक्ता भी होगी दोस्तों गनेश जी कहते हैं कि जब आप दबाव महसुद कर रहे हैं तो दोस्तों यस में दबाव महसुद किये बिना जिम्यदारियां उठाना शिख जाएंगे तो दोस्तों आपकी चीजें भी अच्सी हो जाएंगी और आप अपने पीरी के साथ बात करने में दिल्चजबी नहीं लेंगे दोस्तों आज आपको अपने पीरी शे भावनत्मक सहयोग मिलेगा दोस्तों यसमें सहयोग मिलने की उम्मीद हो सकती है अलाकि गने जी को लगता है कि आपको अपने पीरिक पर ध्यान देना चाहिए और उनके सामने अपनी भावनों को भी खुले तर पर वैक्ट करना चाहिए ताकि दोस्तों वह आपकी भावनों को समझ सके दोस्तों यसमी आज आप अधिक वैवारिक होंगे और आप चीजें और अपने आसपास के लोगों के बारे में गहराई से सोचेंगे और दोस्तों इससे आपको काफी अच्छा सोजने की समता बढ़ जाएंगी दोस्तों इसके अलावा आप अपनी भानों को नियंदरन में रखेंगे और परुपकार के काम में करने से यसमें आप भचेंगे वह दोस्तों यसमें गनेश जी को लगता है कि आपके सयोगी रवय और तारकी कोशल को आफिस में स्विकारा भी जाएगा हलाकि आपको ठकान मौसुद होने की संभावना है क्योंकि दोस्तों ये दिन आप पर अधिक वर्क लोड रहने के शंकित दे रहा है वह दोस्तों व्यक्तिगत मौर्चे पर यसमें आपका ध्याना किर्शित कर सकता है वह दोस्तों आज की दिन आप फ्रोजन या पिर अनहलिक खाने से बचने की कोशिश करें क्योंकि ये आपके स्वास पर परतिकुल प्रवाव डाल सकती है दोस्तों आज की दिन आपका उर्जा का अस्तर जो है उंचा रहेगा आप जोन में पेशे की एहमियत को नहीं समझते लेकिन दोस्तों आज आपको पेशे की एहमियत समझ में आएगी क्योंकि आज आपको पेसे की बहुत आश्रक्ता होगी लेकिन आपके पास प्रयाप्त धनी ही नहीं होगा कोई आपको नुक्सान पहुंचाने की यसमे कोसिस कर सकता है आप साधान रहे कई मजबूत ताकतें आपके खिलाब काम कर सकती है आपको इसे कदम उठाने से यह से में बचना चाहिए जिसके चलते उनका और आपका आमना शमना हो अगर आप हिसाब बराबर करना चाहिए तो ऐसा सलीकिय से ही किया जाना चाहिए प्यार का भरपूर लुप्त मिल सकता है दोस्तों खुद को अभी वक्त करने के लिए आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और इसे प्रोजेक्ट पर काम केजिए जो रशनात्मग हो दोस्तों आज किसी सकर्मी के साथ आप साम का वक्त बिता सकते हैं हलांकि यंत में आपको महसुल होगा कि आपने उनके साथ शमी भरवात किया है और कुछ नहीं दोस्तों आप अपने जोन साथी के प्यार की मदद से जिन्दी के मुश्कोलों का सामना असानी से कर पाएंगे तो आई दोस्तों अब बात करते हैं यश्र में आपको कौन से उपाएं को करना चाहिए कौन से अचुक टोटके आपके लिए भागेशारी सावित होगा तो दोस्तों यश्र में आप छोटे कन्याओं को छेन या फिर खुवे की मिठाई खिलाएं चोकलेट टोपी बाटें दोस्तों इससे आपका पारिवार एक शुक बढ़ेगा और आपका प्रेहन समद्ध और भी मजबद होगा तो दोस्तों और यह दिए जनकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और सेर जरू कर दें धन्यवाद